दुलहन रह गई हैरान जब सुहाग रात के समय पूरा गाउं बैठ गया कमरे के बाहर वजह जानकर रह जाएंगे हैरान 200 विवाहजे से शादी कहा जाता है दो लोगों के बीच एक सामाजिक और धार्मिक मानिता का मिलन है जो उन लोगों के बीच उनके साथ साथ उनके परिवार, बच्चों, समधियों के अधिकारों, दायतों को भी स्थापित करता है लेकिन दुनिया में शादी को लेकर हर तरफ अलग-अलग रीती रिवाज हैं कुछ परमपराएं ऐसी हैं जिन पर विश्वास करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है वहीं एक गाउं ऐसा भी है जहां सुहाग रात के समय पूरा गाउं कमरे के बाहर बैठा रहता है तो चलिए जानते हैं कि आखिर क्या है इसकी वज़ा कंजर भाट नाम के समुदाए पिछले 20 सालों से यही पुरानी परमपरा निभा रहे हैं इस परमपरा को निभाने का असली उद्देश दुलहन के चरुत्र के बारे में जानना है इस परमपरा के अनुसर दुलह दुलन को कमरे के अंदर जाने से पहले सफेथ चादर दी जाती है और नव विवाहत जोडे को इसी बिस्तर पर सफेथ चादर बिछा कर सोना पटता है सुबह सरपंच चादर पर दाग देखता है अगर चादर पा दाग हो तो महीला को पवित्र माना जाता है यदि कोई दाग ना हो तो वो महीला परिक्षा में फेल हो जाती है यही कारण है कि पूरा गाउं सुहाग रात के समय कमरे के बाहर बैठा रहता है तो कैसी लगी यह आपको अनोखी जानकारी हमें जरूर बताएं